Hello welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले हैं Redmi A3। दरअसल ये फ़ोन में प्रॉब्लम ये है, ये फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है और ये मदरबोर्ड पूरा ही फ्रेश है, कहीं से कुछ तरीके का काम किया हुआ नहीं है। तो देख लीजिए आप, पूरा मदरबोर्ड एकदम फ्रेश है। तो हम आ जाते हैं माइक्रोस्कोप स्क्रीन पे। अब इसके बाद हम पूरी शील्ड जो है अच्छी तरीके से निकाल देंगे, आजू बाजू के जो कंपोनेंट है वो डैमेज नहीं होना चाहिए। तो हमने इसे जब चेक किया तो ये जो ले रहा था करंट चार्जिंग पे 0.1, तो दरअसल उसकी वजह से ये फ़ोन ऑन नहीं हो पा रहा है क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है वो ड्राई हो चुका है। तो अभी हम प्रोसेसर फटाफट इसका निकाल लेंगे बाहर। तो देख लीजिए प्रोसेसर निकल चुका है, लेकिन रोम को भी थोड़ी हीट लग चुकी है, तो हम भी रोम भी उतार के बना लेंगे। तो क्या होगा, दोनों एक साथ बना लेंगे तो बढ़िया रहेगा। तो अभी ये कुछ कंपोनेंट है आड़े टेढ़े हो गए, तो हम इसे जगह पे ले लेते हैं। उसके बाद मदरबोर्ड को अच्छी तरीके से नीट एंड क्लीन कर देना है, एकदम पूरा डस्ट जो है, पूरा जो ग्लू है ख़राब एक्स्ट्रा पॉइंट वाला जो कार्बन है वो भी क्लीन कर देना है इस तरीके से कुछ। तो हमारा जो अब आ जाती है बारी प्रोसेसर साफ़ करने की। तो प्रोसेसर को हम कहिए की मदद से पूरा ग्लू काट लेंगे। तो देख लीजिए इस तरीके से काटना है। फिर उसके बाद हम हल्का सा पेस्ट लगाएंगे और इसी तरीके से उसको साफ़ कर देंगे डिसोल्डरिंग वायर की मदद से। तो ये देख लीजिए ये हो चुका है। अब हम इससे चारों कोने जो है इसको एकदम नीट एंड क्लीन कर रहे हैं। तो ये भी हो चुका है हमारा, सो सी पी यू भी एकदम नीट एंड क्लीन हो चुका है। तो अभी हम इसे दो से तीन बार रिवॉल्व करेंगे। तो देख लीजिए ये फर्स्ट टाइम कर रहे हैं अभी हम। तो देख लीजिए ये हो चुका है हमारा रिवॉल्व, ये दूसरी बार और ये तीसरी बार। तो ये तीन बार में हमारा आईसी एक नंबर रिवॉल्व हो चुका है। चौथी बार हमने कट करके हिट मारा है। और यहाँ पे कुछ कुछ जगह पीपीडी लगी है तो हम इसे निकाल देंगे टूल की मदद से। अब इसके बाद बारी आ जाती है सीपीयू लगाने की। तो ये देख लीजिए सीपीयू लगा चुके हैं हमने और ये पेस्ट बाहर आ चुका है। इसका मतलब ये है जो हमारा प्रोसेसर है वो बैठ चुका है। तो अभी हम फटाफट यूएफएस चिप भी रिवॉल्व कर लेंगे। तो देख लीजिए ये यूएफएस चिप भी हमारी रिवॉल्व हो चुकी है। अभी इसे इसे भी हम फटाफट हिट मार के बैठा देंगे। तो देख लीजिए यूएफएस चिप भी हमारी बैठ चुकी है, नीचे से पेस्ट बाहर नहीं आया है लेकिन यूएफएस चिप ने अपनी जगह ले ली है। तो ये मदरबोर्ड ठंडा हो चुका है। तो अभी हम फटाफट इसे पैक करते हैं और मोबाइल फ़ोन चेक करते हैं। आपको कोई फ़ोन रिपेयर के लिए डालना है तो आप ये जो नीचे दिया हुआ नंबर है उस पर कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। देख लीजिए गाइस हमारा फ़ोन जो है वो ऑन हो चुका है। तो चैनल अभी तक के आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। चलिए अब मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye bye.